हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। इस वीडियो में हम बात करेंगे Uttarakhand B Ed entrance exam से रिलेटेड। बहुत सारे डाउट आपके आ रहे थे कि आपका जो एडमिशन होने वाला है बहुत सारी यूनिवर्सिटी में, तो एडमिशन के समय में आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट लेके जाने होते हैं। ये जो वीडियो होने वाला है उत्तराखंड के सभी यूनिवर्सिटी के लिए होने वाला है। तो आप किसी भी यूनिवर्सिटी में अपना एडमिशन कराने जा रहे हो तो आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट लेके जाने होते हैं, तो इस वीडियो में हम डिटेल डिस्कस करेंगे और साथ ही डिस्कस करेंगे best book for B Ed entrance exam. ऐसी कौन कौन सी बुक है जो सभी स्टूडेंट को लेना ज़रूरी होता है, तो बात करेंगे हम उसी के बारे में। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इन्फॉर्मेटिव होने वाला है। तो न्यू स्टूडेंट कोई हमारे चैनल से जुड़ा है तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करो, क्योंकि आपको आपके एग्ज़ाम से रिलेटेड ऐसी अपडेट मिलती रहती है। तो अब ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो बात कर लेते हैं इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट के बारे में कि आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट आपको लेके जाने होते हैं। तो फर्स्ट जो पॉइंट है वो है आपका फ़ीस। आपका एडमिशन सेल्फ फाइनेंस में हो रहा है या गवर्नमेंट या अदर किसी कॉलेज में हो रहा है, तो वहाँ के जो फ़ीस आपकी लगेगी, तो पहले आप फ़ीस भी लेके जाना साथ में। जैसे सेल्फ फाइनेंस की फ़ीस कितनी लगती है और गवर्नमेंट की फ़ीस कितनी लगती है, और जो प्राइवेट कॉलेज होते हैं उनमें कितनी फ़ीस लगती है, उसके लिए भी हमने वीडियो बना दिया है। उस वीडियो का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स से आप वो वीडियो देख लेना। और सेकंड जो है, हो सकता है आपको ये जो स्क्रीन है यहाँ आपको साफ ना दिखाई दे रहे हो, लेकिन जो जो मैं बोल रहा हूँ उसको आप ध्यान देना। तो सेकंड बात करें आपको विश्वविद्यालय द्वारा प्रवेश हेतु निर्गत ऑनलाइन प्रमाण पत्र, और थर्ड आपको प्रवेश आवेदन पत्र। तो आपको जो कॉलेज अलॉटमेंट लेटर और जो आपका जो एग्ज़ाम हुआ था उस वक्त तो जो आपको प्रवेश पत्र यानी कि जो एडमिट कार्ड आपका होता है वो आपको लेके जाना है। और चौथा जो नंबर है ये है आपका हाई स्कूल अंक तालिका एवं प्रमाण पत्र। तो आपको टेंथ का सर्टिफिकेट और मार्कशीट दोनों लेके जानी है। उसके बाद आपको इंटरमीडिएट की भी अंक तालिका और प्रमाण पत्र दोनों लेके जाने हैं। फिर उसी प्रकार आपको स्नातक यानी कि ग्रेजुएशन के प्रथम, द्वितीय तथा तृतीय वर्ष की अंक तालिकाएँ, और यदि किसी स्टूडेंट के सेमेस्टर सिस्टम है तो सारे सेमेस्टर की आप जो अंक तालिका है वो लेके जाना। और कोई अपीयरिंग स्टूडेंट है तो अपीयरिंग स्टूडेंट फिफ्थ सेमेस्टर तक अपनी जो अंक तालिका है वो लेके जाना। और जो ईयर वाले स्टूडेंट है तो वो फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर की दो मार्कशीट ये ज़रूर लेके जाना। फिर यदि किसी का पीजी भी है यानी कि स्नातकोत्तर, तो वो अपनी प्रथम एवं द्वितीय वर्ष की अंक तालिकाएँ भी लेके जाना। और फिर टीसी एवं सीसी, तो जो टीसी और सीसी है आपका स्कूल कॉलेज से मिलता है वो भी आप लेके जाना।
फिर यदि कुमाऊं विश्वविद्यालय के छात्रों को छोड़कर अन्य विश्वविद्यालय के छात्रों हेतु प्रव्रजन प्रमाण पत्र यानी कि माइग्रेशन सर्टिफिकेट, ये माइग्रेशन सर्टिफिकेट आपको तभी लगता है जब आप एक यूनिवर्सिटी से दूसरी यूनिवर्सिटी में जाते हो। तो आपका कोई भी यूनिवर्सिटी है तो यदि आप दूसरी यूनिवर्सिटी में जाते हो तो आपका माइग्रेशन सर्टिफिकेट अवश्य लगेगा। और फिर क्षैतिज एवं ऊर्ध्वाधर आरक्षण प्रमाण पत्र, यानी कि जो भी आपके आरक्षण वाले प्रमाण पत्र होते हैं, चाहे आपका S C, S T, O B C या कोई भी आपका आरक्षण वाला प्रमाण पत्र है वो आप लेके जाना, उसकी कॉपी भी आप लेके जाना। जितने भी डॉक्यूमेंट हैं तो लगभग इनकी एक एक कॉपी भी आप रख लेना। फिर उसके बाद स्थायी निवास प्रमाण पत्र जो आपका डोमिसाइल सर्टिफिकेट होता है वो भी आप लेके जाना है। फिर बीएड प्रवेश परीक्षा की जो अंक तालिका है, जो आपका रिजल्ट आया होगा तो उसमें आपके अंक तालिका भी आपको दी होगी, तो उसका प्रिंट आउट आप लेके जाना। उसके बाद अधिमानी अंकों का प्रमाण पत्र, जो जो अधिमानी अंक आपने का जो सर्टिफिकेट था वो आपने लगाया था तो उसके भी प्रमाण पत्र आप लेके जाना, चाहे आपका एन एस एस हो, एन सी सी या स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट कोई भी हो वो आप लेके जाना। उसके बाद जिला चिकित्सा अधिकारी द्वारा निर्गत चिकित्सा प्रमाण पत्र, यानी कि आपको ये मेडिकल सर्टिफिकेट आपको लेके जाना होगा, वो आप अपने नज़दीकी सरकारी हॉस्पिटल के सी एम एस या जिला के जो सी एम ओ रहते हैं उनसे उनके द्वारा जो प्रमाण पत्र आपका होता है मेडिकल सर्टिफिकेट वो आप लेके जाना। फिर उसके बाद एक शपथ पत्र जो कि दस रुपये के स्टाम्प पेपर पर होना चाहिए, उस पर आपके जो पांच पॉइंट है नीचे के ये होने चाहिए। फर्स्ट इसमें नाइन्टी परसेंट प्रयोगात्मक एवं अस्सी परसेंट सैद्धांतिक विषय में उपस्थित रहूँगा। और जो सेकंड है एंटी रैगिंग गैप ईयर, किसी सरकारी संस्थान में सेवारत न होने का विवरण, और ये जितनी भी डिटेल है उस स्टाम्प पेपर पर आपकी होनी ज़रूरी है। उसके बाद थर्ड में आपका मेरे विरुद्ध न्यायालय में कोई आपराधिक कार्यवाही विचाराधीन नहीं है अथवा दंडित नहीं है। तो ये जितनी भी डिटेल है, ये जो पांच पॉइंट है ये आपका उस स्टाम्प पेपर पर होना अनिवार्य है। तो ये जो स्टाम्प पेपर होता है इसकी आप टेंशन मत लेना। आप जिस भी कॉलेज में एडमिशन कराने जा रहे हो तो उसी के नज़दीकी जो तहसील होती है वहाँ से ये बन जाएगा। उनको सब पता रहता है कि आप उनको बोल देना बस कि हमें बीएड में एडमिशन कराना है तो हमको इसके लिए एक शपथ पत्र बनाना है, तो वो खुद भी लिख देते हैं और इसमें कोई भी डाउट आपका होना नहीं चाहिए। फिर भी आपको कोई डाउट होता है तो पूछ लेना हमें, दोबारा से मैं इसके बारे में आपको बता दूंगा।
फिर आपका यदि आप सेवारत हो तो तो सक्षम अधिकारी द्वारा अनापत्ति प्रमाण पत्र, यदि आप किसी गवर्नमेंट एम्प्लॉय हो या कहीं से भी आप जॉब वॉब कर रहे हो तो वहाँ से भी आपको जो एक प्रमाण पत्र होता है तो वो आपको लेके आना ज़रूरी होता है। और फिर आपको एक सादे पृष्ठ पर पिताजी का नाम, स्थायी पता, पत्र व्यवहार का पता, जन्मतिथि, मोबाइल नंबर, ईमेल एड्रेस, तो ये आपको लिखना होगा। एक जो ब्लैंक पेपर होगा उसमें अपनी जो फादर की डिटेल है ये आप फिल कर देना और उसको जमा कर देना। उसके बाद एक फाइल कवर, ये फाइल कवर एक दस रुपये का जो वाला आता है जिसमें अंदर से जो डॉक्यूमेंट रखने के लिए कीले टाइप की वो होती है, तो उस टाइप का ये जो फाइल कवर है आप ले लेना। ये भी आप एडमिशन के समय ले सकते हो यूनिवर्सिटी की जो दुकान से। उसके बाद जो नाइनटीन वाला जो पॉइंट है, काउंसलिंग चालान रसीद की छाया प्रति, यानी कि जो आपकी काउंसलिंग आपकी जब हुई थी, जब आपने उसकी फ़ीस जमा की थी, लगभग आपने पाँच सौ रुपये फ़ीस जमा की होगी, तो उसकी जो फीस रिसिप्ट है उसकी भी कॉपी आपको लेकर जाना अनिवार्य है। फिर आपका लास्ट जो है आधार कार्ड की छाया प्रति, तो उसके बाद आपको आधार कार्ड एक लेकर जाना होगा। तो ये जितने भी डॉक्यूमेंट है एक बार आप फिर से देख लो, मैंने स्क्रीन पर इसको लगा दिया है, तो I hope आपको ये दिखाई दे रहा होगा क्लियर। तो एक मैं काम करूँगा, हमारे टेलीग्राम चैनल और ग्रुप पर भी मैं इसे शेयर कर दूँगा, तो कोई भी स्टूडेंट यदि हमारे टेलीग्राम चैनल और ग्रुप पर नहीं जुड़ा है तो जुड़ जाना। तो उसका जो लिंक होगा मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, तो वहाँ से आप ज्वाइन हो जाना। तो अब बात कर लेते हैं कि best book for B Ed entrance exam. तो यदि कोई स्टूडेंट अगले साल या इसी साल बीएड एंट्रेंस एग्ज़ाम का फॉर्म फिल करने वाला है और बीएड की तैयारी करना चाहता है तो उसके लिए कौन कौन सी बेस्ट बुक रहेंगी तो वो हम डिस्कस कर लेते हैं। तो ये जो बुक है ये है आपकी अरिहंत की बीएड की एंट्रेंस एग्ज़ाम वाली ये जो बुक रहती है ये आपकी बेस्ट बुक मानी जाती है बीएड एंट्रेंस एग्ज़ाम उत्तराखंड के लिए। तो इससे चाहे आप पढ़ भी सकते हो, और इसको आगे मैं बताऊंगा कि आपको इसको बाय कैसे करना है। और सेकंड जो बुक है ये भी अरिहंत की है, ये कला वर्ग, ये हिंदी में है, और इसी का जो इंग्लिश वाला जो वर्जन है ये रहा। ये जितनी भी बुक है ये आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग ही है। मैंने आपको ये सिलेबस वाली वीडियो भी मैंने प्रोवाइड की थी जो आपके उत्तराखंड बीएड से रिलेटेड थी। तो आप यूट्यूब में आप सर्च करना Uttarakhand B Ed entrance exam syllabus by ENotes Online, तो आप ये जैसे आप सर्च करोगे तो आपको हमारी एक वीडियो आएगी, तो उसे आप देख लेना। तो उस वीडियो में मैंने आपको डिटेल सिलेबस बताया है, और जो डिटेल सिलेबस है वो आपको इस बुक में भी मिल जाएगा, उसी के अकॉर्डिंग ये मैंने सिलेबस भी बनाया था। तो अब बात कर लेते हैं कि आपको इस बुक को कैसे परचेज़ करना है।
इसे परचेज़ करना काफ़ी आसान है। आपको क्या करना है, हमारे इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स आपको ऑन करना है और इसका जो बाय का लिंक है वो आपको दिखाई देगा। और यदि किसी स्टूडेंट को पता नहीं है कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स कहाँ पर होता है तो मैं आपको बताता हूँ और कहाँ पर आपको ये लिंक मिलेगा। तो आपको हमारे यूट्यूब चैनल में आ जाना है और आपको इसी वीडियो के नीचे यहाँ पर आपको क्लिक करना है। ये हमारी जो एक प्रीवियस वीडियो है जो कि एस एस जी यूनिवर्सिटी की है। तो आपको इस वीडियो के इस वाले सेक्शन पर आपको क्लिक करना होगा। तो यहाँ पर आप जैसे क्लिक करोगे तो ये डिस्क्रिप्शन बॉक्स ऑन हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं आपको लिंक दे दूँगा। जैसे मैंने यहाँ पर टेलीग्राम ग्रुप और इंस्टाग्राम ग्रुप का ये लिंक दे रखा है, तो इसी तरह मैं जो ये बुक्स का जो लिंक है वो आपको दे दूँगा। तो आप उसको आप जैसे क्लिक करोगे तो आपको अमेज़न के वेबसाइट में लेके चलेगा। तो आगे मैं आपको बताता हूँ कि आपको अब क्या करना है इसको बाय करने के लिए। तो उस लिंक पर आप जैसे क्लिक करोगे तो आपको अमेज़न की वेबसाइट में ये लेके आएगा। तो यहाँ से इसको बाय करना काफ़ी आसान है। यहाँ पर जो राइट साइड में जो है बाय now का ऑप्शन आ रहा है, तो इस पर आप जैसे क्लिक करोगे फिर आगे की अपनी एड्रेस वो डाल देना। इसमें कैश ऑन डिलीवरी का भी ऑप्शन होता है। और यदि आप हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के दिए गए लिंक द्वारा इसे परचेज़ करते हो तो आपको इसमें डिस्काउंट भी मिलता है। तो इस तरह आप इसको परचेज़ कर सकते हो। सारी बुक्स का लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, तो आप अमेज़ोन से ईजिली इसे परचेज़ कर सकते हो। तो I hope आपको इस वीडियो से थोड़ा बहुत हेल्प मिली होगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।